dadi Nani के घरेलू tips जो आपके बहुत ही काम आने वाले हैं। फ्रिज में बेलन रखकर उससे ठंडा करके रोटी बेलने से आटा चिपकता नहीं है। कोई बर्तन अगर जल जाता है चाय या दूध से तो उसे अगर आपसे साफ़ नहीं हो रहा तो उसमें चाय की पत्ती और थोड़ा सा पानी डाल करके छोड़ दें। उसके बाद उसे रगड़ करके अच्छे से साफ़ कर लें तो बर्तन चमक उठेगा। फ्रिज में अगर बदबू आ रही है तो एक नींबू लें और उसे कट करके फ्रिज के अंदर अलग अलग हिस्से में रख दें। इससे फ्रिज की बदबू थोड़ी देर में ही गायब हो जाएगी। गेहूँ, चावल और छोले इन सभी में ज़्यादातर कीड़े पड़ जाते हैं। तो इन सबसे बचाने के लिए कंटेनर में डालते समय पुदीने के हरे पत्ते डाल दें। इससे कीड़े भी नहीं लगेंगे और ज़्यादा समय तक ये फ्रेश रहेंगे। हींग को अगर हम सब्ज़ी में पहले डालते हैं तो हींग जल जाता है और उसका स्वाद नहीं आता है। तो हींग को कभी भी सब्ज़ी में डालते समय तड़का लगाते हुए ना डालें, उसका स्वाद बिगड़ जाएगा। हमेशा हींग को मसालों के साथ पानी में मिलाकर डालें, इससे सब्ज़ी का स्वाद भी बढ़ जाता है। बारिश के सीज़न में अक्सर बिस्किट नरम हो जाते हैं तो बिस्किट को जिस कंटेनर में डाल रहे हैं उस कंटेनर में एक से दो चम्मच चीनी की डाल दें। उसके बाद अगर आप बिस्किट डालते हैं तो वो लंबे समय तक कुरकुरे बने रहेंगे और ताज़ा रहेंगे। बीन्स और सेम फली जैसी सब्जियाँ जैसे गंवार फली, इन सभी को लंबे समय तक हरी रखने के लिए आप नरम बनाए रखने के लिए किसी गीले टॉवल या पेपर में लपेट करके रख दें। इससे लंबे समय तक ये सब्जियाँ हरी और नरम बनी रहेंगी और आपका काम भी बहुत आसान हो जाएगा। अगर आप सफ़र में या कहीं बाहर गए हुए हैं और मसाला छाछ पीने की इच्छा है और आपके पास अगर जीरा नहीं है तो इसमें भी आपके लिए एक उपाय है। अगर आपके पास हाजमोला की दो गोलियाँ हैं तो छाछ के अंदर वो गोलियाँ डाल दें और थोड़ा सा काला या सेंधा नमक डाल करके उसे मिला लें। इसके बाद छाछ का स्वाद मसाला छाछ की जैसे ही लगेगा। अगर आपको मेरे tips अच्छे लगे तो वीडियो को like, share और सब्सक्राइब करिएगा। पेज पर हैं तो फॉलो ज़रूर करिएगा।